नमस्कार, living India News देख रहे सभी दर्शकों का हमारे इस खास कार्यक्रम वीज़ा live में बहुत बहुत स्वागत है। तो दर्शकों, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मिस्टर Pardeep Balyan जी। बहुत बहुत स्वागत है प्रदीप जी।
Thank you, सत श्री अकाल जी।
जी बिल्कुल। तो दर्शकों को मैं बता दूं कि वीज़ा live एक लाइव प्लेटफॉर्म है आप सब लोगों के लिए जो विदेश जाना चाहते हैं, विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं, वहां पर सेटल डाउन होना चाहते हैं, अपने सपने साकार करना चाहते हैं। और हम हर रोज़ शाम के साढ़े सात बजे हाजिर होते हैं आपकी खिदमत में आपके तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। एक वीज़ा एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद रहते हैं हर रोज़। और आज जिस तरीके से मैंने आपको पहले भी बताया कि मिस्टर Pardeep Balyan जी हमारे साथ मौजूद हैं और एक नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होता है जिस पर आप कॉल कर सकते हैं, जिसके ज़रिए आप सीधा लाइव हम तक हमारे साथ जुड़ जाएंगे और वीज़ा एक्सपर्ट से आप सीधा लाइव बातचीत कर सकते हैं। तो घर बैठे आपको कुछ नहीं करना है, नंबर डायल करना है, सीधा हमारे साथ जुड़ जाएंगे। तो चलिए प्रदीप जी, से पहले दर्शक कॉलर हमारे साथ जुड़ते हैं।
जी।
हम सबसे पहले बात करते हैं, जिस तरीके से ऑफलाइन भी बात हो रही थी, ये वीज़ा आया है आपके एक एकेडमी के किसी स्टूडेंट का, and world education and IELTS fair की भी बात हो रही थी, उसके बारे में भी थोड़ा दर्शकों को बता दीजिए आप।
World education and IELTS fair. Ji ji जी, पहले मैं world education and IELTS fair की बात करेंगे और उसके बाद स्टूडेंट की बात करेंगे जिसकी प्रोफाइल बहुत ऐसी मतलब ऐसी प्रोफाइल थी जिस पे मतलब मोस्टली कंसल्टेंट ने उसको मना किया था कि उसका वीज़ा नहीं लगेगा, उसका वीज़ा आया।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
हम world education and IELTS fair कर रहे हैं जी, जिसमें Canada, Australia, New Zealand, UK, USA, Ireland, Singapore और आपका france, germany, Italy, Poland, ये सारी कंट्री के यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मोगा में ऑलरेडी हो चुका है। मोगा होटल बिग बैंग दो दिन पहले था, सैटरडे को था, जिसमें तकरीबन तकरीबन 500 बच्चों ने पार्टिसिपेट किया और 85 स्टूडेंट्स को हमने स्कॉलरशिप दी, जिसमें से 25 बच्चे ऐसे थे जिनको हमने ढाई लाख तक की स्कॉलरशिप दी है।
ओके। हम्म।
अब इसके अलावा परसों दिन बुधवार को हम फतेहाबाद आ रहे हैं, फतेहाबाद शहर में आ रहे हैं, होटल लजीज, जो कि 11 बजे से लेके 5 बजे तक same IELTS world education and IELTS fair रहेगा, जिसमें Canada, Australia, New Zealand, UK, USA, हर एक कंट्रीज का आप ऑन स्पॉट एडमिशन ले सकते हैं और जिसमें आपको स्कॉलरशिप भी दी जाएगी।
जी बिल्कुल, दर्शक इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं।
और जहां तक अभी हमें कॉल्स आ रही हैं या बच्चे फेसबुक के थ्रू या फिर व्हाट्सएप के थ्रू हमसे जुड़ रहे हैं, तो मुझे लगता है कि मोर देन 500 स्टूडेंट्स की एक्सपेक्टेशन हमें यहाँ पे भी है, जिसमें स्कॉलरशिप का क्राइटेरिया ये रहेगा कि जी आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आने हैं और कोशिश करो अपने पेरेंट्स के साथ आएँ।
जी। जी। हम्म।
यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस सारे होंगे। आपने Canada जाना है, Canada की डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस वहाँ पे होंगे। Australia जाना है, Australia की यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस होंगे। new zealand जाना है, सेम new zealand के कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी होंगे। यूरोप में जाना है, switzerland जाना है, france जाना है, germany जाना है, हर एक कंट्रीज़ के वहाँ पे डेलीगेट्स होंगे, एक नहीं काफ़ी होंगे। तो बस आपने कुछ नहीं करना, सिर्फ एंड सिर्फ पहले तो कॉल जो नंबर चल रहा है उस पर फ़ोन करके अपने आप को रजिस्टर्ड कराना है और कोशिश करना कि टाइम पे आप आए, क्योंकि 11 बजे से 5 बजे तक है, भीड़ बहुत होती है, तो टाइम पे आए बेटर रहेगा और अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आए तो it will be more better.
फ़ोन कर।
यहाँ पर आप कंडीशनल ऑफर लेटर भी अप्लाई कर सकते हैं और अनकंडीशनल ऑफर लेटर भी अप्लाई कर सकते हैं।
जी बिल्कुल। तो यानी कि सभी ऑडियंस जो देख रहे हैं हमारा show, तो पर्टिकुलरली एक स्टूडेंट्स की बात करें जो बाहर जाना चाहते हैं, उनके लिए एक अच्छा मौका है। 12 अप्रैल को फतेहाबाद में इनका जो वहाँ पर होटल अजीज़ में ये ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज किया जाएगा।
होटल अजीज, ये अपना अपोजिट बीएसएनएल ऑफिस के पास पड़ता है जी, अपोजिट बीएसएनएल ऑफिस और मेन बस स्टैंड रोड पे।
जी बिल्कुल, आप नोट डाउन कर सकते हैं कि कितने से कितने बजे तक है, जिस तरीके से बालियान जी ने अभी टाइमिंग्स भी आपके सामने रखी हैं।
जी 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 जी
चलिए, अभी तक कॉलर हमारे साथ फिलहाल जो नहीं जुड़े हैं, हम उससे पहले आगे बात कर लेते हैं।
जी। हाँ, मैं एक स्टूडेंट की बात कर रहा था अभी आ, मेरे फेसबुक पेज पर देख सकते हैं कि आज मैंने उस बच्चे को अपलोड किया है। मेरा फेसबुक पेज है वेस्ट, Western Overseas 172 के नाम से।
जी,
सुशील नाम का स्टूडेंट कुरुक्षेत्र से बिलोंग करता है। 51% मार्क्स, सिर्फ 51% मार्क्स, मैथ इंग्लिश में 33 नंबर, इंग्लिश में 33 नंबर और अकाउंट्स में 44 नंबर जी।
तो ये बहुत बड़ी बात है कि इतनी कम परसेंटेज का भी visa आया।
और उसके 6 band no less than 5.5 band थे। मोस्टली कंसल्टेंट ने उसका मना मना किया।
हम्म
कोनेस्टोगा कॉलेज में ही गोट द वीज़ा. तकरीबन 20-25 दिन जरूर लगे उसकी फाइल लगने के बाद उसका वीज़ा आया है, लेकिन स्टूडेंट हैप्पी है, उसके फादर हैप्पी है, उसके पेरेंट्स हैप्पी हैं और कोई भी ऐसा एक्स्ट्रा पैसा लिया नहीं गया।
हम्म हम्म
आप देख सकते हैं, आप मेरे फेसबुक पेज पर उस स्टूडेंट का टेस्टिमोनियल देख सकते हैं। मेरा फेसबुक पेज है Western Overseas 172। अगेन बताऊंगा, ओनली 51% मार्क्स थे, इक्यावन परसेंट मार्क्स थे, इंग्लिश में 33 नंबर थे और अकाउंट्स में 44 नंबर थे, and he got the visa.
जी जी बिल्कुल, और भी हम बात करेंगे ढेर सारी इस आइल्स फेयर से रिलेटेड भी बात करेंगे, लेकिन पहले दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं बालियान जी, उनकी कॉल ले लेते हैं।
जी जी
जी स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं? हेलो
हेलो
जी, स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं?
हेलो
हाँ जी, हाँ जी, सुन रहे हैं जी, बोलिए प्लीज।
जी सर सुन पा रहे हैं हम, आप बोलिए कौन बोल रहे हैं, क्या जानना चाहते हैं आप, क्या सवाल है आपका?
हेलो ਮੈਂ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ।
जी
ਤੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰਦੀਪ ਬਾਲਕ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਆਪਣਾ ਪੀ ਆਰ 'ਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਆਈਲੈਟਸ ਅੰਦਰ ਸਾਢੇ ਪੰਜ ਬੈਂਡ ਹੈਗੇ ਨੇ।
नहीं, आप पीआर पे अप्लाई करना चाहते हैं?
ਮੈਂ ਡਿਪਲੋਮਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਰ।
नहीं सर, एक्चुअली सॉरी, आपको गलत नंबर मिला लिया आपने। Actually we deal only and only student visa, PR में हम डील नहीं करते हैं। सिर्फ Student Visa से रिलेटेड कोई question आपका है, definitely I can help you. Sorry boss, thank you, thank you for calling.
जी बिल्कुल। अब बालन जी बात कर लेते हैं आइल्स फेयर की। पर्टिकुलरली मैं जानना चाहूँगी एंड मैं चाहती हूँ कि स्टूडेंट्स को भी आप डिटेल दे दें कि कौन-कौन से कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ वहाँ पर आ रही हैं, जिस तरीके से मोगा में भी हुआ है, फतेहाबाद में भी है।
जी जी फतेहाबाद में World Education and IELTS Fair जिसमें हो रहा है, जिसमें Canada के तकरीबन 25 से 30 कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ पार्टिसिपेट ले रहे हैं। Australia के तकरीबन 22-23 यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस हैं। new zealand के 15 से 20 हैं। इसके अलावा switzerland के 4-5 कॉलेज हैं, germany के 7-8 कॉलेज हैं, france के भी 8 से 10 कॉलेज हैं। इसके अलावा अदर्स कंट्री के भी तकरीबन तकरीबन 100 के आसपास यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस के बारे में वहाँ पे आपको बताया जाएगा। Different different universities and college के डेलीगेट्स होंगे। आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आएंगे तो आपको ऑन स्पॉट एडमिशन भी मिलेगा। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम पे पहुंचने की कोशिश करें, क्योंकि भीड़ बहुत होती है। सेकेंडली, जो आपके फ्रेंड्स आपके नियर डियर और हैं, प्लीज़ उनको भी बताइए, वो भी इस फेयर में आए। Nine double one five zero one seven zero one seven जो ये नंबर चल रहा है, ये एक तरह से चमत्कारिक नंबर है। मैं इसलिए इसको बोलूँगा क्योंकि हमारा success rate 99% and above रहता है। आप ये नंबर अपने जो फ्रेंड्स हैं उनको भी दीजिए, जो अड़ोस पड़ोसी हैं जो विदेश जाना चाहते हैं उनको भी दीजिए। साथ साथ में मेरी फेसबुक आईडी है Western Overseas 172, वो भी प्लीज़ आप शेयर करिए मैक्सिमम से मैक्सिमम, ताकि जो स्टूडेंट्स रियली होनेस्टी के साथ, जेन्युइनिटी के साथ आगे जाना चाहते हैं, विदेश में जाना चाहते हैं, तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया पैंतीस हज़ार से लेके ढाई लाख तक की स्कॉलरशिप है।
जी। जी।
तो मैक्सिमम से मैक्सिमम आपके फ्रेंड्स, आप, आपके नियर डियर जो भी है वो इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। करना कुछ नहीं है, आपने सिर्फ ये नंबर आगे फॉरवर्ड करना है।
जी बालियान जी, एक और दर्शक हमारे साथ लाइन पर हैं। जी स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं?
हेलो।
जी कौन बोल रहे हैं सर?
हाँ जी मैम, मैं अर्शदीप सिंह बोल रहा। मैम एक्चुअली मैं जलंधर ਤੋਂ हाँ
आप कहाँ से बिलोंग करते हैं?
जलंधर से सर।
जी बोलिए।
सर मैं 2015 पास आउट हाँ बी टेक ग्रेजुएशन।
ठीक है।
Then हाँ जी, मैं रिसेंटली ना Canada ਕੀਤਾ ਸੀ ਟਰਾਈ ਸਤੰਬਰ ਬੈਚ, ਮੈਂ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ।
हम्म ना कॉलेज कौन सा था?
हाँ जी, लैम्पटन कॉलेज।
कॉल हाँ जी,
लैम्पटन कॉलेज।
ओके। और आपका कोर्स कौन सा था?
सर मेरा course cloud computing.
हाँ जी,
Cloud computing post graduation course ਸੀ।
ओके। और आइल्स में स्कोर कितना है?
Sir six point five, not less than six.
और आपकी बीटेक आईटी थी?
हाँ सर, कंप्यूटर साइंस।
ओके। देखिए सर, आप एक बार रिफ्यूजल लेटर जरूर दिखाइए। जलंधर में मेरा ऑफिस है, एजीआई बिजनेस सेंटर में, अपना नरेंद्र सिनेमा की बैक साइड में है।
Okay.
वहाँ रजनी मैडम बैठती हैं और मैनेजर हैं जसप्रीत जी, और एवरी फ्राइडे मैं भी आता हूँ।
Okay.
आप एक बार विजिट कर लीजिए, आपने ऑफर लेटर जरूर लेके आइए। और हो सके तो जो आपने फाइल लगाई थी उसमें मुझे लगता है अदर रीजंस दिए होंगे कि आपकी एजुकेशन रिलेवेंट नहीं है, और एक हो सकता है फाइनेंशियल साउंड, ये दो कि आपकी फैमिली फाइनेंशियल साउंड नहीं है, दो ये क्वेश्चन मार्क जरूर लगे होंगे। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि फाइल की फोटोकॉपी जरूर लेके आए, प्लस में अपना रिफ्यूजल लेटर। तो शुक्रवार को मैं वहीं पे होऊंगा 11 बजे से लेके 6 बजे तक। अदरवाइज 19 तारीख को हमारा यहाँ पे फेयर हो रहा है जलंधर में भी, किंग्स होटल में, जो कि नरेंद्र सिनेमा के साथ में है, 11 से 5 आप मुझे वहाँ भी मिल सकते हैं। कोशिश यही होगी कि ऐसा नहीं है कि हमारे तीन तीन बार ऐसे हमने तीन तीन बार जो बच्चों के रिफ्यूजल थे उनके भी वीज़े लिए हैं। होप छोड़ने की जरूरत नहीं है, प्रोफाइल आपकी बहुत अच्छी है, 6.5 बैंड है, आपका वीज़ा लग जाएगा। पिछली बार भी मैंने बताया था, हमने 2011 पास आउट बच्चे के भी वीज़े लिए हैं, वो भी जर्नल में फाइल लगा के, और इवन के आ, उसके बैंड थे ठीक 6.5 बैंड थे, और दो बार उस बच्चे की ऑलरेडी वो एक, एक बार रिफ्यूजल था और दो बार उसकी हाई कमीशन से वर्क एक्सपीरियंस के लिए उसकी वेरिफिकेशन हुई, सब कुछ ठीक गया, definitely student get the visa, और now he is in Canada. तो आप होप मत छोड़िए, प्लीज़ एक बार ज़रूर विजिट करिए, डेफिनेटली कुछ ना कुछ आपके लिए होगा।
जी बालियान जी, आज वर्ल्ड एजुकेशन एंड आइल्स का जो फेयर का जो टॉपिक है वो हमारा मेन है डिस्कशन के लिए।
जी जी।
तो जिस तरीके से अभी फतेहाबाद में होने जा रहा है उस पर भी हम चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे, क्या कुछ स्पेशल वहाँ पर रहेगा। लेकिन सबसे पहले मोगा के बारे में बताइए, कैसा रहा है वहाँ का ये फेयर, क्या कुछ वहाँ पर स्पेशल रहा है?
देखिए, मोगा में हम थे तो मोगा में होटल बिग बैन में थे अपना सैटरडे को, तकरीबन साढ़े चार सौ से पाँच सौ बच्चों ने विजिट किया, और जिसमें से हमने 85 स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप दी, जिसमें से 25 स्टूडेंट ऐसे थे जिनको हमने ढाई लाख तक की स्कॉलरशिप दी। अदरवाइज जो रेस्ट स्टूडेंट बचते हैं उसको पैंतीस चालीस हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप मिली ही है।
हम्म।
तो मेरी और बट कंडीशन ये थी कि बच्चे अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आएँ, क्योंकि फोटोकॉपीज़ पे स्कॉलरशिप कॉलेज भी नहीं देता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो आप प्लीज़ कोशिश करिए कि जैसे मोगा रहा है उससे ज़्यादा सक्सेस हमारा फतेहाबाद का रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी तकरीबन साढ़े चार सौ पाँच सौ बच्चे ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो चुके हैं आज शाम तक। तो मुझे लगता है तकरीबन छः सौ सात सौ बच्चा या आठ सौ बच्चा यहाँ पे जाएगा। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ, एकेडमिक डॉक्यूमेंट अपने पेरेंट्स के साथ ज़रूर आइए, क्योंकि इसमें आपको कॉलेजेस के बारे में, यूनिवर्सिटीज़ के बारे में, कोर्सेज के बारे में, फीस स्ट्रक्चर के बारे में, इसके अलावा वीज़ा रूल्स के बारे में, फंडिंग कितनी रिक्वायरमेंट है, फाइल में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, ए टू जेड चीज़ें आपको बताई जाएंगी। फ्री एंट्री है और तकरीबन किसी बच्चे को ढाई लाख मिल रहा है, किसी को डेढ़ लाख की स्कॉलरशिप मिल रही है, किसी को पैंतीस चालीस हज़ार की मिल रही है। मिनिमम पैंतीस चालीस हज़ार की स्कॉलरशिप तो हर बच्चे के लिए है।
जी, तो मोगा फेयर तो काफ़ी ह्यूज सक्सेस रहा है कह सकते हैं, फतेहाबाद के लिए भी कुछ ऐसी ही उम्मीदें।
जी जी डेफिनेटली।
तो चलिए इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जी स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं? हेलो जी, कॉल डिस्कनेक्ट हो चुकी है।
जी मैं इन मीन टाइम और वेन्यूज़ बता देता हूँ।
जी बिल्कुल।
फतेहाबाद को हम 12 तारीख को आ रहे हैं परसों, जिसमें होटल लजीज है, opposite BSNL office main bus stand road पे है। वहाँ पे 11 से 5 आप मुझे और तकरीबन more than 100 universities college के डेलीगेट्स और मेरी पूरी समूची टीम से मिल सकते हैं। इसके अलावा 18 अप्रैल को हम ट्यूसडे अमृतसर में होटल सूर्या रेजिडेंसी रणजीत एवेन्यू में, 19 तारीख को 19 अप्रैल को वेडनेसडे का दिन है, Jalandhar Kings hotel GT road पे नरेंद्र सिनेमा के साथ में, मेरे ऑफिस के साथ में ही है। 21 अप्रैल को Friday Fatehgarh Sahib the Taj motel 4 number चुंगी पे, और 22 अप्रैल को सैटरडे का दिन है, लुधियाना आ रहे हैं ए होटल फिरोज गांधी मार्केट में। 25 अप्रैल दिन मंगलवार अंबाला सिटी कर्ण प्लाजा प्रेमनगर में पड़ता है, 10 बजे से 5 बजे तक ये फेयर वहाँ पे रहेगा। 27 अप्रैल को दिन Thursday Chandigarh hotel Aroma sector 22 C की रेड लाइट पे। 29 अप्रैल सैटरडे पटियाला गोपाल स्वीट्स लीला भवन चौक पे ये पड़ता है। 30 अप्रैल दिन संडे का है, करनाल होटल ज्वेल्स में है, बस स्टैंड के पास है ये। सेकेंड मई दिन मंगलवार यमुनानगर बेकर कैफे लॉन्ज है डीएवी कॉलेज के पास, वहाँ पे हमारे 10 से 5। थर्ड मई को दिन बुधवार का है, कुरुक्षेत्र है hotel ninth planet Mohan Nagar main old bus stand road पे ये पड़ता है। सिक्स्थ मई शनिवार का दिन है जी, बठिंडा होटल कृष्णा कॉन्टिनेंटल। तो ये फेयर हैं जिसमें आपको more than hundred universities and college के डेलीगेट्स प्लस में मेरी समूची टीम प्लस में मैं खुद वहाँ पे होऊंगा। तकरीबन ढाई लाख तक की स्कॉलरशिप आपको मिलेगी। साथ साथ में अगर आइल्स को लेके आपको कोई डाउट है तो world education and IELTS fair इसको नाम दिया गया है, जिसमें यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेज के डेलीगेट्स तो हैं ही हैं। इसके अलावा अगर आप आइल्स को लेकर परेशान हैं, बार बार आप अटैम्प्ट कर चुके हैं, आपका स्कोर नहीं आ रहा, आप आइल्स करने की सोच रहे हैं या किसी और सेंटर में भी आप आइल्स कर रहे हैं, तो डेफिनेटली एक बार इस फेयर में जरूर आइए। आईडीपी और बीसी सर्टिफाइड ट्रेनर यहाँ पे होंगे। एक आधे घंटे की मीटिंग, सिर्फ आधे घंटे की मीटिंग आईडीपी और बीसी सर्टिफाइड ट्रेनर से आपकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट हो सकता है। अगर आप पाँच बैंड पर खड़े हैं तो सिक्स बैंड आ सकते हैं, सिक्स बैंड पर खड़े हैं तो सेवन बैंड भी आ सकते हैं, क्योंकि we have the different strategies, tips and strategies जो डेफिनेटली वर्क करती हैं और बच्चे का स्कोर आता है।
जी बिल्कुल, टर्निंग पॉइंट होने वाला है ये जो भी आप फेयर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं।
जी
क्या कुछ खास होने वाला है जो फतेहाबाद में होने वाला है? बिकॉज अभी अपकमिंग यही इवेंट है, यही वाला फेयर है फतेहाबाद वाला, उसमें क्या कुछ स्पेशल होने वाला है?
देखिए, मैजिक मैजिक कुछ नहीं होना है इसमें, हम जेन्युइनिटी के साथ चल रहे हैं। यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के डेलीगेट्स आएंगे जो फतेहाबाद से मेरे तक चंडीगढ़ या जलंधर या किसी और ऑफिस में, हरियाणा की किसी ब्रांचेज में नहीं पहुंच पाता, तो उसके लिए हम उसके दरवाजे पे आ रहे हैं। यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस आ रहे हैं जो स्टूडेंट्स को ऑन स्पॉट स्कॉलरशिप दे रहे हैं। इसके अलावा मतलब एक फेयर में अंडर वन रूफ उसमें आईडीपी और बीसी सर्टिफाइड ट्रेनर भी मिल रहे हैं। Canada की बात अगर वो करता है तो Canada के डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस हैं, Australia की बच्चा बात करता है तो Australia के डिफरेंट यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस हैं। तो यूनिक यही है कि एजुकेशन फेयर और भी कंसल्टेंट कर रहे हैं, कोई Canada को लेकर कर रहा है, कोई Australia को लेकर कर रहा है, western overseas west world education and IELTS fair कर रहा है, जिसमें बच्चा, हर एक बच्चे का ध्यान रखा गया है, क्योंकि इनिशियल स्टेज पे आइल्स जरूरी है। एक बच्चा दो दो साल आइल्स करने में लगा देता है, तो उन सब के लिए भी हम लेके आए हैं।
हम्म।
जैसा स्टूडेंट्स वैसी उस जैसी प्रॉब्लम वैसी उसको मेडिसिन दी जाएगी। तो एक्स्ट्रा यही है, एक्चुअल यही है और मिराकल भी यही है और मैजिक भी यही है कि अंडर वन रूफ आपको सारी यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस और साथ साथ में बीसीआईडीपी के सर्टिफाइड ट्रेनर सिर्फ एंड सिर्फ आपके दरवाजे पे मिलेंगे।
जी बिल्कुल, एक दर्शक हमारे साथ लाइन पर हैं, बालन जी। जी स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं? हेलो।
हेलो।
जी सर, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं हर्षवर्धन बोल रहा हूँ मैम, अम्बाला से।
जी अपना सवाल पूछिए।
सर मैंने ये पूछना था कि मैंने अभी लास्ट ईयर ही वो किया है, ग्रेजुएशन किया है आर्ट्स में, बैचलर्स ऑफ आर्ट्स में, एंड उसके बाद मैंने पीटी की है यहीं से अम्बाला कैंट से ही।
जी। ठीक है,
उसके अंदर मेरा सेवन स्कोर आया है, सेवन बैंड आए हैं।
ठीक है जी,
एंड मैं Australia के लिए इंटरेस्टेड हूँ सर।
ठीक है।
इसलिए क्या मतलब मीन्स क्या चांसेस आएंगे?
आप बीए बताएंगे, बीए कब की है? बीए कब की है आपने? बीए कब की है sir? I think so phone cut गया।
हाँ जी, कॉल डिस्कनेक्ट हो चुकी है।
एनीवे, अम्बाला सिटी, अम्बाला से आप बिलोंग करते हैं, अम्बाला सिटी में मेरा ऑफिस है। मंगलवार के दिन मैं वहीं बैठता हूं, कल वहीं पे होऊंगा ग्यारह दस बजे से लेकर शाम के छः बजे तक। एक बार कोशिश करिए आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और अपना पीटी का स्कोर लेके एक बार मिलिए, और आने से पहले प्लीज़ मेरे को फंडिंग की डिटेल साथ लेके आइए कि आपके फादर मदर, दादा दादी, नाना नानी, भाई बहन के नाम कितना पैसा है एफडी के मोड में या सेविंग के मोड में, कोई गवर्नमेंट जॉब पे है तो कितना उनके पास जीपीए पीपीएफ है। और अगर एजुकेशन ले, ले सकते हैं तो आपके पास प्रॉपर्टी, एजुकेशन लोन अगर आपने लेना है तो प्रॉपर्टी आपकी कहाँ से बिलोंग करती है और कहाँ पे है और किसके नाम से है। आपका एडमिशन हो जाएगा जी। आपने बीए की है, आप एमबीए के लिए भी जा सकते हैं, एमबीए इन हॉस्पिटल मैनेजमेंट भी जा सकते हैं। अदरवाइज मुझे आपके सब्जेक्ट्स देखने पड़ेंगे, आपके पास सब्जेक्ट्स कौन कौन से थे, उसके हिसाब से भी मास्टर्स में आप एडमिशन ले सकते हैं।
जी
बट कीप इन माइंड, आप बीए हैं या बैचलर्स ऑलरेडी हैं, अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में नहीं जा सकते, सिर्फ एंड सिर्फ पीजी डिप्लोमा और लीडिंग टू मास्टर्स में जा सकते हैं।
जी
फंड्स आपको चौबीस पच्चीस लाख के दिखाने हैं और जो फीस निकलती है अठारह से बाईस हज़ार डॉलर या तेईस हज़ार डॉलर, तकरीबन दस से बारह लाख रुपये फीस निकलती है जो साल की फीस है। और आपको चौबीस से पच्चीस लाख के फंड दिखाने हैं। जो आपका एक्चुअल खर्चा आएगा वो तकरीबन सात से आठ लाख रुपए आएगा, जिसमें आपको सिक्स मंथ की ट्यूशन फीस और हेल्थ कवर ओ देना है कॉलेज को अप फ्रंट, उसके बाद यहाँ पे आपकी सीओई आएगी, फाइल लगेगी, आपका वीज़ा आ जाएगा। अब बट यहाँ पे रिसर्च देखेगी एम्बेसी की आपकी, क्योंकि ये आपकी प्रॉब्लम ये कि आपने बीए किया है तो हमने तो रिलेवेंट कोर्स देना ज़रूरी है और आपके रिसर्च सॉलिड होने चाहिए। एम्बेसी आपके एसओपी को देख के ज़रूर आपको वीज़ा देगी या रिजेक्ट करेगी। उसमें ये आपका why Australia, why particular this course, same course is available India then Australia, why Australia, सिर्फ इसी यूनिवर्सिटी में क्यों, पर्टिकुलर इसी स्टेट में क्यों, किसी और कंट्री से क्यों नहीं करना चाह रहे हैं, और ये कोर्स करने के लिए क्यों, मतलब कोर्स करने के बाद क्या आउटकम होगा और किस टाइप की जॉब मिलेगी और किस टाइप की जॉब किस किस कंपनी में मिलेगी।
जी बिल्कुल।
अगर ये आपका फंडा क्लियर है, ये रिसर्च आपने कर रखे हैं और वीज़ा एम्बेसी अगर इंटरव्यू लेती है तो डेफिनेटली अगर आप पॉजिटिवली बोलते हैं तो आपका वीज़ा निकलता है और Western Overseas आपकी इस हेल्प के लिए हमेशा रेडी है।
जी बिल्कुल। मैं नए जुड़े दर्शकों को एक बार फिर से बता दूं कि वीज़ा live में आप सीधा हमारे साथ लाइव जुड़ सकते हैं। Pardeep Balyan जी Western Overseas से आपके सवालों का जवाब देने के लिए यहाँ पर बैठे हैं। जी एक कॉलर जुड़ चुके हैं बालियान जी।
जी जी जी।
जी स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं?
हेलो।
जी अपना नाम बताएं, सवाल पूछें।
हेलो। सर मेरा नाम नरेंद्र सिंह।
नरेंद्र जी कहाँ से बोल रहे हैं?
सर मैं गढ़शंकर से बोल रहा हूँ अच्छा
हाँ जी,
जी कहाँ से बोल रहे हैं आप?
शायद आवाज़ कट गई है।
इनसे इनसे हमारा संपर्क हो नहीं पा रहा है, मे बी कोई टेक्निकल फॉल्ट रहा होगा।
जी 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 जी।
चलिए हम बात कर लेते हैं सर, जिस तरीके से मोगा फेयर की बात हो गई, फतेहाबाद की हो गई, आइल्स की बात हो रही थी पर्टिकुलरली, जिस तरीके से आपने अभी बात भी की कि कुछ स्टूडेंट्स निराश हो जाते हैं, कई बार अटैम्प्ट्स उनके नहीं सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं वो, तो मैं आपसे जानना चाहूँगी यहाँ पर क्या ऐसा कोई क्राइटेरिया है कि इतने ही अटैम्प्ट्स कर सकते हैं कोई एक पर्टिकुलर स्टूडेंट, कब तक अप्लाई कर सकते हैं?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आईडीपी और बीसी सिर्फ चाहे आप दिन मतलब चाहे पूरी लाइफ में चाहे हज़ार बार पेपर दे दो, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा,
उनके लिए तो आप फीस पे करो और अपना पेपर दे सकते हो, बट आप बार बार अपने पैसे वेस्ट ना करिए। एक अच्छा सर्टिफाइड ट्रेनर आपके पास होना चाहिए, एक अच्छा इंस्टीट्यूट होना चाहिए जो आपको स्कोर दिला सके, क्योंकि आइल्स का कोई भी ऐसा नहीं है कि भाई कोई आपको कोई सब्जेक्ट्स है जो आपको पढ़ने हैं, मीन्स लाइक कोई आपको तीन महीने पढ़ना है या छः महीने पढ़ना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो विदाउट कोचिंग लिए भी इस इस टेस्ट को क्लियर कर लेते हैं।
आइल्स को क्लियर करते हैं।
ये सब कुछ बच्चे का मेंटल लेवल, ये सब कुछ बच्चे का बच्चे की कैपेबिलिटी पे डिपेंड करता है। तो ये मैक्सिमम मैं ये मानता हूँ कि एक से दो महीने की कोचिंग बच्चे को एक अच्छा स्कोर दिला सकती है। Western Overseas के पास सर्टिफाइड ट्रेनर हैं, साथ साथ में कुछ स्पेशल टिप्स एंड स्ट्रेटजी होती हैं, वो स्टूडेंट्स को फॉलो करनी पड़ती हैं, तभी स्टूडेंट्स का स्कोर आता है।
जी बिल्कुल।
जी
एक और दर्शक हमारे साथ लाइन पर हैं। जी स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? हेलो
मैं सर नरेंद्र सिंह बोल रहा हूँ।
जी, आपकी कॉल डिस्कनेक्ट हो गई थी। जी अपना सवाल पूछिए।
मैं सर मैम मैं ग्रेजुएशन की है कॉमर्स में बी कॉम।
जी
तो टू थाउज़ेंड फिफ्टीन में।
जी जी, बी कॉम की आगे बोलिए सर।
हाँ जी।
जी सर बोलिए, अपना सवाल पूछिए, क्या जानना चाहते हैं आप?
ਸਰ ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸਰ ਪੀਟੀਈ ਕੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਓਵਰਆਲ ਸਿਕਸ ਬੈਂਡ ਹੈ।
जी जी।
ਤੇ ਸਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਕਿਸ ਕੰਟਰੀ ਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਰ?
देखिए बी कॉम की आप परसेंटेज कितनी है आपकी?
ਸਰ ਫਿਫਟੀ ਫਾਈਵ ਪਰਸੈਂਟ।
55% आप Australia जा सकते हैं, आप new zealand जा सकते हैं, आप Canada के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, बट आपका सक्सेस रेट Australia में भी अच्छा रहेगा।
हाँ जी।
2015 से अभी तक क्या किया ये एक बार आपको बताना पड़ेगा। आपके पास फंड्स हैं तो डेफिनेटली आप Australia भी जा सकते हैं, अगर फंड्स हैं महीने पुराने तो आप new zealand भी जा सकते हैं, अदरवाइज आप Canada भी अप्लाई कर सकते हैं। पीडीएस पीटी एक्सेप्टेबल है, बट देखना ये है कि ओवरऑल तो आपका सिक्स है, लेकिन ईच मॉड्यूल्स में क्या 5.5 बनता है या नहीं बनता है। अगर बनता है तो definitely you can apply for the Australia also, sorry Canada also. इसके अलावा आप यूरोप में भी जा सकते हैं, आप usa भी जा सकते हैं, हर एक कंट्रीज का आपका क्राइटेरिया मीट करता है। अभी 2015 पास आउट, अभी लेट नहीं है, लेकिन अगर इसी तरह से सोचते रहे तो आप लेट हो जाओगे। कोशिश करो कि जेन्युइन कंसल्टेंट के पास जाओ, अपने डॉक्यूमेंट लेके। अगर आपको ये फेयर जो मैंने बताया, अगर आसपास कहीं आपको फेयर लगता है कि आपके अड़ोस पड़ोस में है तो इन फेयर में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। अदरवाइज आप चंडीगढ़, जलंधर, अंबाला, कुरुक्षेत्र, करनाल, जहाँ भी मेरी ब्रांचेज आप वहाँ भी आ सकते हैं। किसी और कंसल्टेंट से लगाना है तो डेफिनेटली उससे भी आप बात कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करिए अपने डॉक्यूमेंट साथ लेके जाइए, प्लस में अपनी पूरी फाइनेंशियल डिटेल्स कि कौन फैमिली में कौन मेंबर किस पोस्ट पे है, क्या जॉब कर रहा है, क्या उनकी एनुअल इनकम है और आपके पास फंड्स कितने अवेलेबल हैं।
जी बिल्कुल।
बट आप हर एक कंट्रीज के लिए एलिजिबल हैं।
जी बालन जी, एक और दर्शक लाइन पर हैं।
जी
जी स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं? हेलो।
हेलो।
जी सर, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं?
मेरी बात सुनो मैडम, मैं तुम तुम्हारी सब बातें रिकॉर्ड हो रही हैं, मेरी बात सुनो, मैं फ्रॉड कंपनी रिकॉर्ड करार दे दूँगा ध्यान।
क्या करें?
शायद इनसे इनकी आवाज़ हम तक पहुँच नहीं पा रही है। चलिए सर, हम बात कर रहे थे जिस तरीके से आइल्स तो आपने क्लियर कर दिया कि कोई लास्ट अटेम्प्ट, कोई लास्ट चांस वाली कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैं एक और चीज़ यहाँ पर जानना चाहूँगी, बहुत से दर्शक भी हमारे जानना चाहते होंगे, कई बार ऐसा होता है आइल्स कर लेता है स्टूडेंट लेकिन वो वीज़ा के लिए अप्लाई नहीं कर पाता, तो ऐसा कोई इसमें भी कोई ऐसा क्राइटेरिया है कि अगर मान लीजिए इस मंथ आइल्स करी है तो कब तक उसके पास चांस है कि वो वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकता है?
जी जी। देखिए मैम, आइल्स दो साल के लिए वैलिड होता है, दो साल के अंदर कभी भी अप्लाई कर सकता है। बट देखना ही होता है आज की डेट में एम्बेसी जीटी क्राइटेरिया देखती है, जेन्युइन टेम्पररी एंट्रेंट, जिसमें बच्चे की आइल्स तो कर लिया, आइल्स करने के बाद अगर वो दो साल बैठा रहा है तो कोई फ़ायदा नहीं है।
ओके। हम्म।
कोशिश करें जितना जल्दी बच्चे ने आइल्स किया उतना जल्दी अपनी फाइल, अपना ऑफर लेटर के लिए प्रोसेस करे। तो उसमें हमें देखना ही होता है कि बच्चे की एजुकेशन कब कंप्लीट हुई है, क्योंकि आज की डेट में मोस्टली एम्बेसीज ये देखती है कि लास्ट एजुकेशन बच्चे की कब हुई है और उसके बाद बच्चे ने क्या क्या किया है और क्या क्या नहीं किया है।
हम्म।
तो गैप नहीं होना चाहिए ज़्यादा, एक साल तक कोई गैप नहीं होता, इससे ज़्यादा एक साल से ज़्यादा गैप है तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स को जस्टिफाई करना पड़ेगा कि उसने किया क्या है। इसके अलावा बच्चे के आ, को रिलेवेंट कोर्स के लिए जाना होता है, बच्चे को अपनी क्या नाम है फ़ीस पे करनी होती है और बच्चे की जो पेरेंट्स हैं उनको किस कुछ कंट्रीज़ में है कि उनको फंड्स दिखाने होते हैं, कुछ कंट्री ऐसे हैं जिसमें फंड्स नहीं दिखाने होते हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, उसी हिसाब से एक बच्चे का वीज़ा लगता है।
जी। हम्म।
बट कोशिश यही करें कि जितनी जल्दी बच्चे की आइल्स हुई उतनी जल्दी बच्चा अपनी फाइल लगाए, बट दो साल के अंदर अंदर लगानी होती है।
जी बिल्कुल। जी प्रदीप जी, एक और कॉलर लाइन पर हैं। जी स्वागत है आपका, कौन बोल रहे हैं? हेलो जी, अपना नाम बताएं, सवाल पूछें। इससे भी हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा लगता है।
मेरे ख्याल से
जी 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 नमस्कार जी, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं, अपना सवाल पूछें।
हाँ जी नमस्कार। जी मैं भावना शर्मा बोल रही हूँ, मैं पंजाब से बोल रही हूँ।
जी भावना जी।
हाँ जी, एक्चुअली मैम मुझे ये सर से ये पूछना है कि मैं मेरे मैंने एम ए इंग्लिश की हुई है।
ठीक
जी जी पूछिए, अपना सवाल पूछिए।
तो मैं
आगे क्वेश्चन नहीं कर पा रहे क्या बात है
तो मैम मुझे ये पूछना है कि अभी मतलब कौन सी कंट्री में जा सकती हूँ? मेरे सिक्सटी थ्री परसेंट मार्क्स हैं एम ए इंग्लिश में।
जी। और आइल्स में स्कोर कितना है आपका?
हाँ जी सर।
आइल्स में स्कोर कितने हैं? आइल्स किया आपने?
बिल्कुल सर, नहीं सर IELTS ही किया अभी।
चलिए देखिए, एम ए इंग्लिश कब हुई है आपकी?
जी।
कब हुई है एम ए इंग्लिश?
सर ये टू थाउज़ेंड थर्टीन में की है।
उसके बाद क्या कर रहे हो?
तब मैं टीचिंग कर रही हूँ।
टीचिंग कर रहे हो। देखिए अगर टी जी जी टीचिंग टीचिंग कर रहे हो, आगे मास्टर इन एजुकेशन के लिए आप जा सकते हैं, लेकिन 2013 पास आउट हो, चार साल का आपका गैप हो गया है।
जी।
और अगर मैं Canada की बात करूं तो एक तरह से और क्वालिफाइड हो आप हो चुके हो, लेकिन आप new zealand भी जा सकते हो। अगर ये जो गैप में आपने पढ़ाया, अगर अच्छी तरह से पढ़ाया है और आपके पास अपॉइंटमेंट लेटर है, आपके पास सैलरी अकाउंट में आ रही है, तो आप Australia के लिए भी ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा यूरोप में भी आप जा सकते हो, चांसेस पूरे हैं, यूएस भी जा सकते हो। बट मैम देखना होता है कि बच्चे का की प्रोफाइल क्या है। जैसे आपका गैप हो गया, गैप में मुझे नहीं पता कि आपने जॉब की है, एक्चुअल में जॉब है या नहीं है, ट्यूशन्स दिए हैं या किसी स्कूल में जा रहे हो, सैलरी अकाउंट में आ रही है नहीं आ रही है, ये सारे फैक्टर्स है जो देखने ज़रूरी है। क्योंकि अगर ये सारी रिलेवेंसी बनती है तो डेफिनेटली यू कैन अप्लाई, क्योंकि पढ़ाई की कोई उम्र नहीं है, आप जा सकते हैं। But again I need to check the documents as well as your work experience.
जी बिल्कुल बालन जी, हमारे पास टाइम भी लिमिटेड है, मैं एक, एक बार चाहती हूँ कि बिल्कुल आप एक बार दोबारा से अनाउंस कर दीजिए।
या वर्ल्ड एजुकेशन फेयर की अनाउंसमेंट प्लीज जरूर हो जाए। जी, world education and IELTS fair.
मैं दर्शकों से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगी वो पेन डाउन नोट भी कर सकते हैं इन सारी लिस्ट को, बिकॉज एक बार याद रखना मुश्किल रहता है।
Ji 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 world education and IELTS fair हो रहा है जी ये बारह तारीख को हम फतेहाबाद में हैं, होटल लजीज।
जी
इसके अलावा अठारह तारीख को हम अमृतसर आ रहे हैं होटल सूर्या रेजिडेंसी पे। उन्नीस अप्रैल को हम जलंधर किंग्स होटल में आ रहे हैं। इक्कीस अप्रैल को फतेहगढ़ फतेह फतेहगढ़ साहिब में आ रहे हैं ताज होटल। बाईस अप्रैल को लुधियाना ए होटल फिरोज गांधी मार्केट में। पच्चीस तारीख को अम्बाला कर्ण प्लाजा। सत्ताईस अप्रैल को Chandigarh hotel Aroma sector twenty two C.
इसके अलावा उनतीस अप्रैल को गोपाल स्वीट्स पटियाला में आ रहे हैं जी। इसके अलावा तीस तारीख को करनाल होटल ज्वेल्स, सेकंड मई को यमुनानगर बेकर कैफ़े लॉन्च, थर्ड मई को कुरुक्षेत्र होटल नाइन्थ प्लानेट और सिक्स मई को बठिंडा होटल कृष्णा कॉन्टिनेंटल।
जी जी, शुक्रिया प्रदीप जी show में आने के लिए और सभी दर्शकों को भी नमस्कार।
Ji thank you ji. Thank you.